मेरे तो एससी में भी ऐसी भी बदनामी हो गई है कि एससी है, वो मेरे को हटाना चाहते हैं तो हटूँगी तो नहीं मैं धरना दे दूँगी। मेरे हाथ का खाना क्यों नहीं खाया गया? मैं तो बस यही चाहती हूँ कि मेरे को न्याय चाहिए हो गया।
उत्तराखंड के चंपावत ज़िले के सूखी डांग इंटर कॉलेज में कुछ दिन पहले एक दलित भोजन माता को रखा गया था, लेकिन स्कूल में पढ़ने वाले सवर्ण बच्चों ने उनके हाथ से बना मिड डे मील खाने से इनकार कर दिया। दलित भोजन माता सुनीता देवी कहती हैं कि उनकी जाति के चलते उनके साथ भेदभाव किया गया।
दूसरे दिन तेईस बच्चों ने खाया, तीसरे दिन कितने बच्चे थे? अठारह थे, अठारह बच्चे थे और चौथे दिन थे चौदह बच्चे। तो लास्ट दिन करी मैंने ड्यूटी, वो सोलह बच्चे थे, अस्सी वर्ग के थे।
हालाँकि सवर्ण जाति के लोग इस भेदभाव से इनकार कर रहे हैं। पीटीए अध्यक्ष नरेंद्र जोशी कहते हैं कि 25 नवंबर को भोजन माता के चयन के लिए बुलाई गई बैठक में बहुमत के आधार पर पुष्पा भट्ट का चयन कर लिया गया था, जो बेहद गरीब पृष्ठभूमि से आती हैं। जोशी के अनुसार इसके बाद प्रधानाचार्य ने मनमाने ढंग से सुनीता देवी को रख भोजन माता बना दिया। इस मामले में जाति की कोई बात ही नहीं थी।
ये सर जाति का तो इसमें कहीं से कहीं कोई एंगल नहीं था, जबकि एक वहाँ पे आम सहमति बन गई थी पुष्पा के लिए। ये एंगल तो इन्होंने बाद में, ये स्थिति बाद में पैदा हुई सर। जब आपने किसी को विश्वास में लिए बिना अपने स्तर से रख दिया या किसके दबाव में रखा ये हम नहीं जानते हैं सर। जी। हाँ, तो इस पे तो फिर जांच हुई।
बीडीसी मेंबर दीपा जोशी भी उस बैठक में मौजूद थीं। वह भी नरेंद्र जोशी की ही बात का समर्थन करती हैं। दीपा जोशी यह भी कहती हैं कि उनके बच्चों को जबरन मिड डे मील खिलाने के लिए धमकाया गया और इससे अभिभावक नाराज हो गए।
कि बच्चे ने खाना नहीं खाया, हमने कहा चलो वो भी कोई नहीं, अपनी अपनी सोच है, समझ है। उसके बाद दूसरे दिन हमें ये सूचना दी गई कि बच्चों को ज़बरदस्त ज़बरदस्ती और उनको मारा जा रहा है करके, ज़बरदस्ती बिठाया जा रहा है उनको कि खाने के लिए, और हमारे बच्चे जब नहीं खा रहे हैं तो हम हमारे बच्चों को ज़बरदस्ती बिठाया जा रहा है। उसके बाद उन्होंने अभिभावक लोगों ने एक मीटिंग रखी गई कि भाई जाते हैं स्कूल में, हमें भोजन माता से कोई दिक्कत नहीं है, और अगर इनने बिना हमारी अनुपस्थिति में फर्स्ट दिन अगर इन्होंने 25 तारीख को मीटिंग रख दी थी तो पुष्पा भट्ट को बनाया गया। तो अचानक प्रिंसिपल सर से हमारा सवाल था, उस दिन हमने प्रिंसिपल सर से बात करेंगे करके गए कि अचानक सर आपको रखना था तो अचानक नहीं रखना चाहिए। जब फर्स्ट दिन 25 तारीख को बैठक की गई तो दूसरे दिन भी बैठक करनी कर लेनी चाहिए, ये अभिभावकों का कहना था। और हमारा यही कहना था कि सर अगर कोई बच्चे ना खाए तो उनको मारना जोर ज़बरदस्ती मत कीजिए, और आगे को जो भी होगा वो लोग देख लेंगे।
वहीं कॉलेज में केमिस्ट्री के लेक्चरर चंद्रमोहन मिश्रा उस बैठक में बतौर प्रभारी प्रधानाचार्य शामिल हुए थे। उन्होंने बताया कि प्रधानाचार्य ने सभी आवेदनों की जांच के लिए एक समिति बनाई थी, जिसने सुनीता देवी के नाम की संस्तुति की थी। जैसे ही यह बात बैठक में बताई गई, हंगामा शुरू हो गया।
हमने संस्तुत की है और प्रिंसिपल साहब को इसकी सूचना हम लोगों ने जो एक हमने बनाया था उसमें उनको हमने उनके सामने रख दी। जब ये नाम बताया कि आम सहमति नहीं बन पाई और एक वर्ग उठ के चला गया और एक वर्ग वहाँ बैठा रहा आपस में। उन्होंने क्या किया, फिर हमने कहा कि साहब हम लोग तो अब इसमें हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, जो भी करेंगे वो आप लोग करेंगे। आम सहमति बनाना आपका दायित्व है, न बनाना आपका दायित्व है।
25 नवंबर की बैठक में कोई फैसला न हो पाने की स्थिति में 4 दिसंबर को एक और बैठक बुलाई गई, लेकिन इसमें सवर्ण वर्ग के लोग शामिल नहीं हुए। इस बैठक में सुनीता देवी का चयन किया गया और प्रिंसिपल प्रेम सिंह ने उन्हें 13 दिसंबर से काम पर आने के लिए कह दिया। हालांकि उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया। मामला गरमाने पर 21 तारीख को सुनीता देवी की अनाधिकारिक सरकारी नौकरी खत्म हो गई। इसके बाद सुनीता देवी ने नरेंद्र जोशी और दीपा जोशी समेत कई लोगों के खिलाफ जाति सूचक शब्द कहने और अपमान करने की शिकायत कर दी।
मैंने शिकायत की है कि ऐसे ऐसे अभिभावक लोग पहुंच के जब यहाँ बीस पच्चीस आदमी लेके आ रहे हैं मेरे को घेरने के लिए, अभिभावक शब्द बोल रहे हैं मेरे से, तो क्या कहते हैं मैं कहूँगी नहीं। और मैं ड्यूटी आती हूँ, आते समय भी बोलते हैं, जाते समय भी बोलते हैं, तो मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। अम्मा लोग, माताएं लोग बोलती थी कि हमारे बच्चे क्यों खाएंगे, धर्म नियम से अनुसार चलो आप, और जैसे धर्म में चले हो आए थे वैसे चलो, हमारे बच्चे नहीं खाएंगे।
शिक्षा विभाग ने खंड शिक्षा अधिकारी को इस मामले की जांच सौंपी है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भी कुमाऊं के डीआईजी को इस मामले की जांच करने को कहा है। वहीं अब दलित बच्चों ने सवर्ण भोजन माता के हाथ से बना खाना खाने से इनकार कर दिया है। स्कूल प्रिंसिपल ने इसकी सूचना चंपावत के मुख्य शिक्षा अधिकारी आरसी पुरोहित को दे दी है।
कल कुछ बच्चों ने मध्याह्न भोजन को ग्रहण नहीं किया। हमारे पास जो अनुसूचित जाति के कुछ बच्चे थे उन्होंने भोजन नहीं किया था। <clears throat> बच्चों ने बताया कि जब हमारी वर्ग से भोजन माता रखी गई थी तो सवर्ण बच्चों ने उसका बहिष्कार कर दिया था, तो हम ही हम भी इनके हाथ, इन सवर्ण भोजन माता के हाथ के बने हुए भोजन को ग्रहण नहीं करेंगे।